आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, so there is a question given so that f, f आपका एक फंक्शन है जिसका डोमेन रियल नंबर है एंड को डोमेन रियल नंबर है। Given by f x is to x cube is bijective. तो गाइज अपने को शो ये करना है कि ये जो फंक्शन है ना, ये फंक्शन bijective है, ठीक है। bijective यानी ये वन वन एंड क्या है, वन वन एंड ऑन टू है। तो अपने को ये शो करना है, ठीक है, कि ये फंक्शन वन वन एंड क्या है, ऑन टू है। तो गाइज वन वन की बात करें तो y equals to f x अगर आपका एक फंक्शन गिवन है और इसकी फिगर सपोज करते हैं हम लोग कि ये आपका कोऑर्डिनेट एक्सिस हो गया, इसकी फिगर सपोज करते हैं कि समथिंग लाइक दैट है, ठीक है। तो ये आपका एक्स हो गया एंड ये आपका वाई एक्सिस हो गया। तो वन वन पता करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि एक्स एक्सिस के पैरेलल एक लाइन खींचते हैं। अगर वो लाइन ये फंक्शन को सिर्फ एक ही पॉइंट पर कट करे तो फंक्शन वन वन हो जाता है, और अगर एक से ज़्यादा पॉइंट पर कट करे तो फंक्शन क्या हो जाता है, मैनी वन हो जाता है, ठीक है। और अब अगर हम लोग बात करते हैं ऑन टू की, तो गाइज ऑन टू के लिए क्या होता है कंडीशन कि ऑन टू में जो आपका रेंज होना चाहिए ना, वो रेंज बिलोंग्स टू आपका कोडोमेन होना चाहिए। अगर रेंज क्या है, अगर रेंज आपका does not belongs to codomain है, देन अपना जो फंक्शन हो जाता है वो आपका इन टू हो जाता है। तो गाइज अपने को इस ये जो आपका फंक्शन गिवन है इसका अपने को रेंज पता करना है एंड ये बाय दिस मेथड अपने को ये वन वन है या नहीं है अपने को पता करना है। तो गाइज हम लोग क्या करते हैं, अपना जो फंक्शन है यानी y इक्वल्स टू क्या है अपना एक्स क्यूब है, इसकी हम लोग फिगर ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो फिर से हम लोग कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाएंगे। तो गाइज ये आपका कोऑर्डिनेट एक्सिस हो गया, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, कोऑर्डिनेट एक्सिस हो गया। और अगर y equals to x cube की बात करें तो गाइज इसकी फिगर कुछ ऐसी होती है, ठीक है। ये आपका y equals to x cube का फिगर हो गया एंड ये आपका एक्स एक्सिस एंड ये आपका क्या हो गया, वाई एक्सिस हो गया। तो गाइज यहाँ पर आप एक्स एक्सिस के पैरेलल कोई भी एक पैरेलल लाइन खींच लो, यहाँ पर खींच दो या फिर यहाँ पर खींच दो, कहीं पर भी, तो यहाँ से देख सकते हो कि ये जो आपका फंक्शन को सिर्फ एक ही पॉइंट पर कट कर रहा है, यानी फंक्शन अपना क्या हो गया, वन वन हो गया। अब बात करते हैं इसकी रेंज की गाइज। तो रेंज क्या होता है कि रेंज आपका क्या बेसिकली डिनोट क्या करता है, रेंज आपका वाई का इंटरवल डिनोट करता है। तो y की अगर इंटरवल की बात करें गाइस तो ये देख सकते हैं कि आपका निगेटिव y में जा रहा है, ठीक है। तो ये जैसे जैसे x आप इधर निगेटिव में जा रहे हो, जैसे जैसे आप निगेटिव x बढ़ा रहे हो, वैसे वैसे आपका नीचे चला जाता है, ऐसे ऐसे आप ये धीरे धीरे नीचे आ रहा है, ठीक है। यानी अगर y की अगर मिनिमम वैल्यू देखें तो आपका जैसे जैसे आप x अगर माइनस इन्फाइनाइट में ले जाओ तो y भी आपका क्या जाएगा, माइनस इन्फाइनाइट जाएगा, यानी y की जो मिनिमम वैल्यू हो गई वो माइनस इन्फाइनाइट हो गई। और मैक्सिमम की बात करें तो आप x जैसे जैसे बढ़ाओगे y आपका वैसे वैसे बढ़ते चला जाएगा, यानी y भी आपका ऊपर चलते जाएगा, ठीक है। यानी y की भी अगर x आप इन्फाइनाइट ले जाओ तो y भी आपका इन्फाइनाइट, यानी y belongs to y की मैक्सिमम वैल्यू भी इनफाइनाइट हो गई, यानी y belongs to minus infinite से इनफाइनाइट यानी r हो गया। और गाइज़ यहाँ से देख सकते हैं कि फ़ंक्शन का कोडोमेन आपका क्या था, पूरा रियल नंबर था, और यहाँ से फ़ंक्शन की रेंज भी क्या आई अपना, रेंज भी आपका आ गया पूरा रियल नंबर, यानी ये जो आपका फ़ंक्शन का जो रेंज हुआ ना, रेंज बिलोंग्स टू आपका क्या हो गया, रेंज बिलोंग्स टू कोडोमेन हो गया, यानी फ़ंक्शन क्या है आपका ऑन टू है, यानी हम लोग फाइनली बोल सकते हैं कि अपना फ़ंक्शन क्या है, वन वन है, ठीक है, वन वन है एंड क्या है, एंड आपका ऑन टू है, ठीक है। तो function one one and onto होता है, तो उस फ़ंक्शन को हम लोग क्या कहते हैं, उस फ़ंक्शन को हम लोग कहते हैं bijective फंक्शन, ठीक है। तो यही अपने को क्या करना था गाइज, अपने को यही शो करना था कि फ़ंक्शन अपना bijective है, जो कि हम लोगों ने कर दिया, ऐसा क्वेश्चन में बोला गया था। तो यही गाइज आपका क्या हो गया, यही आपका फाइनल आंसर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।